Hello and welcome everyone. Today we will be discussing about color coding of resistors. तो पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि resistor क्या होता और किस काम आता है. Resistor जैसे आप यहाँ देख सकते हो कि resistor जो होता है किसी भी circuit में current को control करने के लिए काम आता है. कहीं पे हमें current कम चाहिए होता है कहीं पे ज़्यादा तो जितना चाहिए होता हो उस value का हम resistor लगाते हैं. जैसे आप देख सकते हो यह जो resistor है इनमें आप देखोगे कि आपको जो बीच वाला हिसा है वहाँ पे coaxial ऐसे rings ही बढ़ी होती हैं. यह rings usually जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो four band resistor है जिसमें ऐसी चार rings होती है तो यह जो चार rings होती है इनमें जो इन पे colors होते हैं उनकी coding होती है अब coding का मदलब क्या है पहले आप देख सकते हो कि जैसे मेरे पास यह एक resistor है अब इस resistor में आप देख सकते हो कि four band है अब चारों जो बता रहा है कि color कौन से है उस को color का corresponding code क्या है वो हमें बार में पता चल रहा है और उसके बार multiplier फिर उसके बार है tolerance इसका क्या मतलब है अब जैसे पहले लिगा हूँ है black brown तो black का code कितना है 0 अब वो उसका corresponding multiplier कितना बनेगा 10 raise to power 0 एक पार आपको समझ लेना है ठीक है similarly brown brown जो ह उसका जो code है वो 1 है उसके बाद red है red का color कि code कितना है 2 और उसका multiplier पी corresponding 10 days to power 2 फरक कहां पर पढ़ता है जब आप इसी table पे सबसे लाख में जाओगे तो वहां पे आपको gold और silver दिखेंगे gold और silver जो होते हैं उनका code नहीं लिखा हुआ लेकिन उनका multiplier लिखा हुआ है एक बा बात आती है कि जब हमें किसी भी resistor की resistance पढ़नी है तो वहां पे जैसे मेरे पास ये एक resistor है हम लोग इस lecture को कैसे चलाएंगे quite obvious कि मैं पहले आपको color coding सिखाऊंगा फिर हम लोग इसको practically करके देखेंगे कि ये ठीक भी एक ने ठीक अब ठीक के भी दो आसपेक्ट लेंगे कौन-कौन से दो आसपेक्ट मान लीजिए कि आप कहीं पे काम करते हो जहां पे आपको resistance की जुरूरत पढ़ती है तो एक तरीका ही है कि आपको resistance पहले ही पता है और आपको ये बताना है कि अगर आपको मान लीजिए कि कितनी 220 ohm की resistor चाहिए तो आपको color ढूंडने कि कौन स इसे color वाली resistor आपको चाहिए और दूसरा क्या होगा उल्टा उल्टे का मतलब क्या है कि हम लोग हम लोगों को color पहले ही बता होगे और हमें resistance की value निकालनी पड़ेगी तो ये दो ही use होते हैं जो आप करना चाहते होते हैं तो जैसे ही आप देख सकते हो ये मेरे पास एक resistor है अब resistor को अगर मैं ऐसे पकड़ू तो मेरे पास color की sequence अगर मैं इधर से पड़ू तो वो एक बनती है लेकिन अगर मैं उल्टा पड़ू पकड़ू इसको तो फिर color की जो coding होती है वो अलग हो जाती है तो पहली बात यहाती है कि जब भी आपके पास resistor होगा उसको आप पकड जो end वाला color होता है ना वो या तो gold होगा या silver होगा या वहाँ पे कोई color नहीं होगा तो पहले बात करतें गोल्ड और silver की तो जो gold और silver है वो सिर्फ क्या बने है last वले पे लिए और जा फिर तीसरे के लिए पहले और दूसरे नंबर पे gold और silver color नहीं आ सकते यह आपको या तो क्योंकि गोल्ड जो होता है वो सबसे लास्ट में होता है इसका मतलब सही पकड़ने का तरीका कौन सा हुआ इन दोनों में से उपर वाला या नीचे वाला अफकोर्स जो उपर वाला तरीका है वो ठीक हुआ न तो जो उपर वाला तरीका है उससे हम पकड़ेंगे इसको अब बढ़ेंगे कैसे resistance को तो एक बार आप दुबारा फिर उस table को देखिए अब आप उस table को याद नहीं रख पाओगे तो उसको एक याद करने का तरीका आपको बता रहा हूँ अब बहुत सारी books में बहुत सारे ways हैं इनको याद रखने के लेकिन this one is the best way I think क्यों best way बताता हूँ जैसे आपको कैसे याद रखना है कि black brown roads of your gate became very good when given silver paint तो जो paint है इसका इसमें कुछ मत्रब नहीं है बाकी सभी का मत्रब है इसका फाइदा क्या है अब देखो जैसे 20 में 3 बार आया हुग तो पहले दो थे black brown वो तो color ही होगे अब तीसरा भी क्या है पका blue है इसमें और blue का corresponding code क्या है बैटे six similarly एक इसमें आपको याद रखना पड़ेगा कि जो जी है वो भी दो बार है तो ऐसे आप याद रख सकते इसको black brown roads of your gate became very good when given silver paint अब किसी भी resistor को पढ़ते कैसे हैं वो देखेंगे तो जैसे आप देख सकते हो कि आपके पास यह एक रिजिस्टर है अब इस रिजिस्टर के चार बैंड है और आप यह देखिए कि gold जो है कहां पर राइट मोस्ट एंड पर है देख लिए आपने अब क्योंकि वो राइट मोस्ट एंड पर है तो आप अगर coding को देखो मैंने अब साब में code दे दिया है तो आपको क्या करना है यह जो चार बैंड है इन चारों बैंड में पहले दो बैंड पहले आपने देखने है तो इसका मतलब यह हो गया कि red जो होगा वो हमारा पहला digit देगा हमारे resistor का और जो उसके बारवाला violet वो दूसरा color digit देगा यानि कि दो color होता है वो क्या देता है कि 10 की power कितनी आएगी इसमें multiply है तो into 10 raise to power क्या हो जाएगा वो third color का जो code होगा उसका नम मैंने Z रख दिया plus minus जो last में होते हैं वो gold और silver वो बताते हैं कि tolerance कितनी होगी मतलब इसमें variation कितनी possible है यह इससे ज़्यादा या कम कितना हो सकता है आप ऐसा ले सकते हैं तो gold के लिए जो tolerance होती है वो 5% होती है और silver के लिए यह tolerance कितनी होती है 10% यह हमें याद रखना है ओके तो इसका code कितना बड़ा वो देखते हैं बड़ा असान है बेटे एक बार यह समझ लिया तो फिर बाकी सारा आपको समझ में आ जाएगा तो आप देखोगे जो हमारा X है वो यहाँ पर red है तो red का code कितना होगा टू ठीक है जो मैंने पहले भी बताया आपको और जो y है y किसको खरस्पन करत अब पार कितनी लगा होगे जैड़ का मतलब है जो आपका last color है वो कौन से है वो आपका है green तो green का मतलब उसका code कितना बड़ा 5 तो इसका मतलब इसकी resistance कितनी होगी 27 इंटू 10 इस टू पर 5 ओं प्लस माइनस अब लास्ट वाला color कौन से है gold का मतलब कितनी tolerance होगी इसकी 5% 5% का मतलब क्या होगी आप सो बतारो जैसे ये 27 इंटू 10 इस टू पर 5 ओए तो ये 27 लैक हो गया 27 लैक का अगर आप 10% निकालोगे तो 27,000 होगा वन टेंथ है अब 27 का भी अगर हाफ कर दोगे आप 27,000 का हाफ कर दोगे तो वो बन जाएगा 5% तो वो कितना बन गया फिर 23,000 है तो इसका मतलब यह होगा कि जितनी यह रिजिस्टेंस लिखी है उससे यह 13,000 कम यह ज्यादा हो सकती है यह इसकी टोल्रेंस है यह आप ऐसे बोल सकते हो कि पॉसिबल वेरियेशन एक्स में I hope you got this clear ना इसको आपको दुबारा सीख लेना है क्योंकि अब हम लोग प्रैक्टिकली इसको करने लगे है Now as you can see मेरे पास दो रिजिस्टर है मेटे और एक कन्वेक्स लेंज है इसको मैगनिफाई करने के लिए क्योंकि ऐसे हमें कलर नहीं दिखेंगे और एक डिवाइस है जिससे मैं रिजिस्टेंस मेजर कर सकता हूँ यह आपने देखा होगा कि मैंने कपैस्टर वाले चैप्टर में भी इसको यूज़ किया था ठीक है तो अब हम करेंगे क्या एक रिजिस्टर जो है ना हमें दो कुशन्स डिसकस करने पहले क्या है कि कलर देखके रिजिस्टेंस बतानी है और दूसरा रिजिस्टेंस देखके कलर बतानी है तो यह दोन हैं हमारे पास तो पहले एक को क्या करते हैं हम लोग टेप कर देते हैं तो मैं एक रिजिस्टर लेता हूँ और उसके उपर टेप लगा रहा हूँ ठीक है तो टेप लगाने से क्या होगा हमें इसके color नहीं दिखेंगे ठिक है तो अब शुरू करते हैं पहले मेरे पास यह रिजिस्टर है ठीक है तो अब इस रिजिस्टर के color कौन कौन से थे है पहले वो देखें लेते हैं ठीक है तो आप जैसे देख रहूँ कहे मैंने convex lens लगाया convex lens लगाने के बाद आपको दिख रहा होगा के इसके जो color है वो है पहला color है blue फिर कौई से गरे फिर उसके बाद है brown फिर उसके बाद गोल्ड तो आब भी लिख लो इसको blue, gray, brown फिर उसके बाद कौन से है gold तो अब blue का code कौन से है में देखना पड़ेगा टीबल में से तो ब्लू का कोड़ कौन सा है बेटे 6 ठीक है पहले दो कलर पहले दो डिजिट देंगे याद रखना अब उसके बाद अब इन्टू पहले दो डिजिट बलगे अब इन्टू टैन्देश्टू पार कितनी बन गया शिक्सेटी ओं ठीक है अब बाग करते हैं तोलरेंस की फेरी इंपॉर्टन अब टोलरेंस कितनी है हमारी इसकी 5% 5% का मतलब क्या हो गया कि यह कितना हो सकता है 5% of 680 is how much 680 का अगर आप 10% निकालोगे तो वो 68 होगा 0 1 खटा दो अब उसका अगर 5% निकालोगे तो कितना होगा 34 इसका मतलब जितना जितनी यह रिजिस्टेंस है हमारे पास यह 680 से 34 कम हो सकती है यह ज्यादा हो सकती है तो आप देख सकते हो कि मैं क्या करूंगा यह जो connector है इस पर मैंने इसको fold किया फोल्ड करने के बाद अब connector में लगाने के बाद क्या किया reset किया reset करने के बाद यह कितनी आगे मरी यह आप देख सकते हों के 669 ऑप्रोक्सिमेटली 668 ऑग तो इस hundred यह हुआ कि I minor 34 और प्लस 34 और माइनस 34 के बीच में तो विदिन दे लिमिट्स ऑफ एरर आई इस देट ओके तो यहां हमने क्या किया कलर देखके रिजिस्टेंस बतानी सीख ली ठीक है अब उल्टा करेंगे बुल्टा क्या करने हैं वही टेप वाला रिजिस्टेंस प्लस देखके लिए खाने यह सकरने ऎसेज ओर अब की बार हम इसकी रिजिस्टेंस पहले मिजर कर दे तो कि पिर बात में वेरिफाइड करेंगे कि क्लर क्या होने चाहिए फिर चेक करेंगे कलर वैसे है या नहीं ठीक है तो आप देख सकते हो कि यह रही मेरे पास वो रिजिस्टर अब टेप इस पर लगी हुई है बैटे तो मैंने इसको कनेक्टर में डाला डालने के बाद इसको प्रेस किया और यू कें सी यह कितना आ गया अब इसका आप देखो ध्यान से यह है 12.02 किलो ओम अब 12.04 किलो ओम तो अब 12 किलो ओम पहली बात अब 04 कितना आ गया यह 0.04 किलो बन गया 40 तो इसका मतलब 12,000 का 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 म होगा वो 5% variation देगा चलो अब चेक करना हमें इसके कलर कौन कौन से है तो हम इसकी टेप उतार देते हैं मेटे बहुत जिपा गई है तो तो लोग अब हम जो convection है जो उसको लगाके इसकी resistance पहले चेक करते हैं पहले देखे सच कलर कौन कौन से होने चाहिए हमारी साब से पहले इसको छोड़के वह देखते हैं अब अगर कलर देखे तो कलर कौन कौन से आने चाहिए अब हमें क्या क्या के ले लेना है 12 किलो तो 1 2 into 10 10 बैं टू थी तो 1 2 3 1 2 3 का कोड देखे लो साब बनेगा ब्लेट व्रॉपाल पहला घंड्रिवला से पष्ण चाहिए अब दूसरा के होना चाहिए और त chaîne तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन कर दो